जय हिंद, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल सैनिक समाचार में। जय हिंद, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल सैनिक समाचार में। आज इस वीडियो के माध्यम से हम M P five Bravo army headquarter द्वारा जारी की गई advisory on migration of legacy pensioners to Sparsh के बारे में ब्रीफ में जानेंगे। यहाँ सबसे पहले पैराग्राफ में बताया हुआ है कि टोटल 558 Veterans अफसर है जिन जो कि प्राइवेट बैंक से पेंशन ले रहे थे, उनका माइग्रेशन ऑलरेडी स्पर्श में हो चुका है और बाकी पोस्ट 2016 रिटायरीज का 28 फरवरी 22 तक कंप्लीट हो जाएगा। जैसे ही पोस्ट 2016 का कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद प्री 2016 Veterans अफसर का माइग्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। ये माइग्रेशन पीसीडीए पेंशन इलाहाबाद द्वारा एक सिस्टमेटिक तरीके से किया जा रहा है। अब आगे इसके बारे में एडवाइजरी के जो सैलिएंट फीचर वो बताए हुए हैं कि स्पर्श क्या है। ये एक सेंट्रलाइज पेंशन सिस्टम है जो कि इनिशिएशन से लेकर डिसबर्समेंट तक का एक ही सिंगल विंडो प्लेटफॉर्म के थ्रू पूरा काम किया जाएगा। और पेंशन के आज के बाद सभी जो केसेस है वो पीसीडीए पेंशन इलाहाबाद ही हैंडल करेगा। इसके अंदर बैंक, सीपीपीसी और डीपीडीओ का कोई रोल नहीं रहेगा। नीचे वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है जहां से हम लॉगिन कर पाएंगे। उसके बाद जो इसका लेगेसी सिस्टम में माइग्रेशन का स्टेप बाय स्टेप जो प्रोसेस बताया हुआ है वो हम आगे देखेंगे, अपेंडिक्स ए में दिया हुआ है। अब आगे बताया हुआ है कि इसके बेनिफिट क्या है। तो ये एक सिंगल पॉइंट कॉन्टैक्ट है जो कि पीसीडीए पेंशन इलाहाबाद ही इसको डील करेगा। इसके अंदर डीपीडीओ बैंक और सीपीपीसी का कोई रोल नहीं रहेगा, क्योंकि ये पेंशन जो सीधा है ई कुबेर एक सिस्टम है आरबीआई का, उसके थ्रू ही हमारे खाते में क्रेडिट होगी और वो पीसीडीए पेंशन इलाहाबाद ही इसको हैंडल करेगा। उसके बाद हमें लॉगिन करने के बाद इसके अंदर क्या-क्या एक्सेस मिलेगा तो हम अपना प्रोफाइल को देख सकते हैं और उसको अपडेट कर सकते हैं। उसके बाद में यदि कोई डाटा इनकरेक्ट होता है तो हम चेंज ऑब्लिक अपडेट की जो है रिक्वेस्ट डाल सकते हैं, जैसे कि मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस और बैंक डिटेल। ये जैसे ही आप अपडेट करोगे तो स्ट्रेट थ्रू अपडेट हो जाएगी। और कुछ रिक्वेस्ट ऐसी है जो कि आप अपडेट करोगे तो वो पहले ओ आर ओ यानी अफसर रिकॉर्ड ऑफिस एम पी फाइव में जाएगी, एम पी फाइव उसको फर्दर अप्रूव करके P C D A pension Allahabad को भेजेगा, उसके बाद ही ये फाइनली आपके प्रोफाइल में अपडेट हो पाएगी। नेक्स्ट है कि हम कोई क्यूरी और रिक्वेस्ट इसके अंदर या एनोमलीज हो हमारे पेमेंट की, पेंशन की, तो हम रेज कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट आ गया कि आपका मंथली पेंशन स्लिप, उसके बाद हम P P O, corrigendum P P O, form 16, declarations, ये सभी प्रकार के डॉक्यूमेंट हम लॉगिन करके इस पर से डाउनलोड कर पाएंगे। नेक्स्ट है कि फॉर्म 16 जनरेट होने से पहले हमें इन्वेस्टमेंट की पूरी डिक्लेरेशन वो भी इस पर के थ्रू ही इसी लॉगिन में करनी पड़ेगी। जो जो सेविंग के प्रूफ है हमारे सेक्शन 80 में हो, चाहे एटी सी में हो या एटी सी सी डी में हो, किसी भी प्रकार के या होम लोन के किसी हो, तो डॉक्यूमेंट के प्रूफ के साथ में अपडेट करने पड़ेंगे ताकि वो फॉर्म 16 के अंदर रिफ्लेक्ट किया जा सके। उसी के अनुसार जो इनकम टैक्स है कम पेमेंट करना पड़ेगा।
नेक्स्ट है जो रिक्वेस्ट हम रेज करेंगे उसको हम स्टेटस उसकी स्टेटस को ट्रैक भी कर सकते हैं। और फाइनली इसके जो सेलेंट फीचर है वो है कि री एम्प्लॉय कोई अफसर हो जाते हैं बाहर जाके गवर्नमेंट स्टेट या सेंट्रल में, तो उसका री एम्प्लॉयमेंट का टाइम टाइम पर यहाँ पे अपडेट करना पड़ेगा। अब जो एनुअल आइडेंटिफिकेशन और लाइफ सर्टिफिकेट है वो भी स्पर्श के थ्रू भी हम सबमिट कर पाएंगे। स्पर्श के थ्रू हम अभी तक जो फैसिलिटी हमें प्रोवाइड की गई है वो है मैनुअल लाइफ सर्टिफिकेट की, जहाँ की एक टोकन नंबर इनिशिएट होता है, फॉर्म डाउनलोड हो जाता है और कंसर्न ऑफिशियल जो कि ऑथराइज है इनको साइन करने के लिए उससे मैनुअल सर्टिफिकेट को साइन करवा के वापस इसी में अटैच और अपलोड किया जा सकता है। और सेकंड प्रोसीजर रहेगा जो ऑलरेडी चल रहा है डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट का। अब पूरे पैन इंडिया में टोटल 938 सर्विस सेंटर स्पर्श स्पर्श ने सर्विस सेंटर ओपन किए हैं, जहां पे जाके हम इसके स्पर्श से रिलेटेड कोई भी फैसिलिटी है वो उठा सकते हैं। सर्विस सेंटर को सर्च करने का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, जहाँ पे जाके सर्विस सेंटर सर्च कर सकते हैं। सर्च करने की तीन ऑप्शन है, या तो स्टेट वाइज सर्च करिए या डिस्ट्रिक्ट वाइज सर्च करिए या अपने नज़दीकी पिन कोड नंबर के हिसाब से सर्च कर सकते हैं। नेक्स्ट, पेंशनर की डेथ हो जाती है, मिसिंग हो जाता है तो एन ओ के डायरेक्टली स्पर्श के through family pension claim process कर सकते हैं। नेक्स्ट आ गया online submission of family pension और कोरिजेंडम केस बाई ओ आर ओ। अब कोई भी पेंशन का केस है वो पुराने लेगेसी सिस्टम से प्रोसेस नहीं किया जाएगा। हर किसी तरीके की डिसेबिलिटी हो, चाहे फैमिली पेंशन हो चाहे सर्विस पेंशन है, वो स्पर्श के थ्रू ही सबमिट की जाएगी और मैनुअली कोई भी क्लेम है पीसीडीए पेंशन इलाहाबाद एक्सेप्ट नहीं कर रहा है तो या तो जो Veterans है वो स्वयं खुद कर सकते हैं या रोदरा की वेबसाइट के थ्रू जो ओल्ड प्रोसीजर है उससे कर सकते हैं, या फिर बाई मेल फैमिली पेंशन का क्लेम जो है एम पी फाइव में सेंड कर सकते हैं। एम पी फाइव उसको स्पर्श पर ऑनलाइन अपडेट करेगा। अब यहाँ पर माइग्रेशन का पूरा प्रोसेस बताया हुआ है। जैसे ही पीसीडीए पेंशन इलाहाबाद हमारा पेंशन डाटा को स्पर्श पर अपलोड करेगा, उसी समय हमारे मोबाइल के ऊपर एक एसएमएस आ जाएगा, your pension has been transferred from bank to PCDA pension. तो वो मैसेज आता है तो उस समय हमें कोई कार्रवाई करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमें इंटीमेशन मिल गया है कि हमारी पेंशन जो है अब बैंक से नहीं मिलने वाली है, अब पेंशन जो है स्पर्श के थ्रू ही मिलेगी। और जिनका मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी जो पेंशन डाटा अवेलेबल है पीसीडीए पेंशन इलाहाबाद में वहाँ पे रजिस्टर्ड नहीं है, तो वो समय समय पे अपनी माइग्रेशन का स्टेटस यहाँ पे दिए गए हुए वेबसाइट के लिंक पे जाके चेक करते रहें। माइग्रेशन की स्टेटस तीन तरीके से चेक कर सकते हैं, ई पी पी ओ के थ्रू और आर्मी नंबर जो आई सी या कोई भी S S M R number है उनके थ्रू, और तीसरा जो है बैंक अकाउंट के थ्रू। उससे माइग्रेशन में जब तक आपका माइग्रेशन नहीं होगा तो नो रिकॉर्ड फाउंड करके लिखा हुआ आएगा, और जैसे ही माइग्रेशन हो जाएगा तो उस समय आपका स्पर्श का पी पी ओ नंबर वहाँ पे दिखाई देगा। और वेबसाइट का जो लिंक है वो स्टेप टू में दिया हुआ है।
इसके साथ ही जो रोदरा की वेबसाइट है वहाँ पर भी पीपीओ नंबर से वेरियस फंक्शन में डाक ऑब्लिक स्पर्श में माइग्रेशन स्टेटस का ऑप्शन दिया हुआ है। ओआरओ की रिकॉर्ड में पीसीडीए बाई ओआरओ के रिकॉर्ड में जाके रोदरा में भी ये चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप सिक्स में बताया हुआ है कि यदि कोई पेंशनर माइग्रेटेड टू स्पर्श दिखा रहा है but he could not get his user ID and password, और उनको यूजर आईडी और पासवर्ड नहीं मिला है, तो इसके लिए सबसे सिंपल मैं तरीका बताता हूँ कि आपको स्पर्श की वेबसाइट पर जाना है, लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद में आपके पास क्योंकि यूज़र नेम और पासवर्ड नहीं है तो आप फॉरगॉट पासवर्ड पे क्लिक करना है। फॉरगॉट पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद में जो आपका ट्वेल्व डिजिट का पीपीओ नंबर होगा स्पर्श वाला, जो कि आपको माइग्रेशन के दौरान पता चल गया था, वहाँ पे वो पीपीओ नंबर एंटर करें और उसके पीछे जीरो वन डिजिट सफिक्स करें। इससे आपका फोर्टीन डिजिट का यूज़र नेम बन जाएगा। ये यूज़र नेम बनने के बाद नीचे आपको I am not a robot के ऊपर क्लिक करना है, ये आपका कैप्चा सेट हो जाएगा। फिर आपको गेट ओटीपी करना है। यदि आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है स्पर्श के साथ तो आपके मोबाइल के ऊपर डिफ़ॉल्ट पासवर्ड आ जाएगा। और ऐसा करने के बावजूद भी आपके मोबाइल पर पासवर्ड नहीं आ पाता है क्योंकि आपका मोबाइल स्पर्श के साथ रजिस्टर्ड नहीं है, तो आपको ओआरओ सेक्शन में मोबाइल नंबर eight one three zero five nine one six eight nine या eight three six eight zero five one seven four three इनके ऊपर व्हाट्सएप करना है अपनी कंप्लीट डिटेल, या जो एन आई सी मेल है उसके ऊपर मेल भी कर सकते हैं, या फिर फाइनली ऑप्शन है कि रोदरा की जो ग्रीवेंस मॉड्यूल है उसमें ग्रीवेंस डाल सकते हैं। इसके अंदर अपनी जानकारी में डालना है कि ये ये मेरा पर्सनल पर्टिकुलर है और स्पर्श के साथ में मेरा ये मोबाइल नंबर अपडेट करवाना है। मोबाइल और ईमेल दोनों अपडेट करवा लें। इसके साथ साथ ही जो पेन और आधार नंबर भी अपडेट करवाना बहुत ज़रूरी है। लेकिन जब मोबाइल और ईमेल आपका अपडेट हो जाएगा तो आप लॉगिन करके अपना आधार और पेन खुद अपडेट कर सकते हैं। अब आगे इन्होंने नोट में बताया है कि पीपीओ की कोई भी हार्ड कॉपी जो है नहीं मिलेगी, जो भी मिलेगा सॉफ्ट कॉपी अवेलेबल रहेगी, वो स्पर्श के लॉगिन के थ्रू ही अवेलेबल रहेगी। चाहे पीपीओ है, चाहे कोरिजेंडम पीपीओ जनरेट होगा, या फॉर्म सिक्सटीन है, या आपकी पेंशन स्लिप है, या आपका पीडीवी का डिक्लेरेशन है, everything will be available in Sparsh login.
अब हम आते हैं कि आइडेंटिफिकेशन का प्रोसेस क्या है। जब भी माइग्रेट हो जाएंगे बैंक से स्पर्श में तो पीपीओ आने के बाद में दो महीने का टाइम मिलेगा हमें लाइफ सर्टिफिकेट जमा करने के लिए। यदि हमने बैंक में सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर 2021 के दौरान लाइफ सर्टिफिकेट जमा किया भी है तो अब उसका कोई मतलब नहीं रहा, क्योंकि आपका नया पीपीओ नंबर जनरेट हो चुका है। तो नया पीपीओ नंबर जनरेट हो चुका है तो नए पीपीओ नंबर के साथ में ही हमें दोबारा लाइफ सर्टिफिकेट जमा करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो लाइफ सर्टिफिकेट जमा करने के मेथड है, ऑप्शन है, वो सबसे पहले है कि डीएलसी। डीएलसी हम कई तरीके से कर सकते हैं, कॉमन सर्विस सेंटर पे जाके कर सकते हैं, उसके बाद IPP India post payment bank के थ्रू कर सकते हैं, और तीसरा ऑप्शन है आधार आधार फेस आरडी। तीनों ऑप्शन से हम डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट है जो जमा कर सकते हैं। और सेकंड जो तरीका है वो है मैनुअल लाइफ सर्टिफिकेट। स्पर्श के लॉगिन के अंदर ही एक आइडेंटिफिकेशन टैब दिया हुआ है, वहाँ से हम मैनुअल लाइफ सर्टिफिकेट भी जनरेट करके डाउनलोड करके उसके ऊपर अथराइज अफसर का साइन करवा के और वापस वहीं पे अपलोड कर सकते हैं। इसको जब डाउनलोड करेंगे तो एक टोकन नंबर मिलेगा, वो टोकन नंबर एक यूनिक नंबर होगा जो कि डाउनलोड करते समय उसके ऊपर प्रिंट हुआ मिलेगा और उसको कंप्लीट फिल करके और फॉर्मेलिटीज़ उसकी पूरी करके वापस स्कैन करके अपलोड करते समय टोकन नंबर मांगेगा, उस समय टोकन नंबर एंटर करके और फाइल को अटैच कर देना है। इसको पहले से ही पीडीएफ में स्कैन करके अपने मोबाइल या कंप्यूटर लैपटॉप में रखना है और उसको अटैच कर देना। अटैच करने के बाद सबमिट हो जाएगा और सबमिट होने के बाद में ट्रैक स्टेटस में जाके इसकी आप ट्रैक ट्रैकिंग चेक कर सकते हैं कि एमएलसी मैंने सबमिट तो किया है लेकिन क्या पीसीडीए ने एक्सेप्ट किया है या नहीं। इसके बाद आप आधार वेरीफाई करके और इस एमएलसी को डाउनलोड भी कर सकते हो अगेन, जो कि आपका सेल्फ डिजिटली साइंड डाउनलोड मिल जाएगी। आगे जो तीसरा और चौथा मेथड है वो मैंने साथियों ऑलरेडी आपको बता दिया कि कॉमन सर्विस सेंटर पर जाके या जीवन प्रमाण की जो पोर्टल की वेबसाइट है वहाँ से जाके आप डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट जमा कर सकते हो। डीएलसी सबमिट करते समय इंपॉर्टेंट जो चीज़ है ध्यान रखने वाली वो रहेगी कि पीडीए क्या सेलेक्ट करना है। तो जैसे नोट टू में दिखा रहा है कि पीडीए जो हमारा होगा वो होगा sparsh_pcda_pension_allahabad। इससे पहले स्पर्श नाम नहीं जुड़ा रहता था, सिर्फ पीसीडीए पेंशन इलाहाबाद होता था। लेकिन स्पर्श के पीपीओ के थ्रू यदि हम जमा करेंगे तो sparsh_pcda_pension_allahabad सेलेक्ट करना पड़ेगा। अब यहाँ पर अपेंडिक्स सी के अंदर डेथ और मिसिंग ऑफ ए पेंशनर्स, तो उसको एनओ के द्वारा स्पर्श पर कैसे इंटीमेशन सबमिट करना, यानी फैमिली पेंशन का क्लेम है जो स्पर्श के थ्रू कैसे सबमिट करना, उसके यहाँ पे पूरा प्रोसेस दिया हुआ है।
मैं इस पीडीएफ फाइल का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और रोदरा की वेबसाइट से भी आप डाउनलोड कर पाएंगे। आप प्रोसेस जिसको ज़रूरत पड़ती है वो देख सकते हैं, क्योंकि फैमिली पेंशन के क्लेम अभी इतने नहीं चल रहे हैं। नॉर्मल जो माइग्रेशन चल रहा है उसके बारे में मैंने आपको यहाँ पे डिटेल जानकारी दे दी है। और इस प्रकार ये एक एडवाइजरी रोदरा से आई थी, तो मुझे लगा कि ये बताना बहुत ज़रूरी है, इसलिए सभी Veterans अफसर के लिए मैंने ये जानकारी का एक वीडियो बना के पेश किया है। आशा करता हूँ कि सबको ये पसंद आएगा और कोई ऐसी क्यूरी है तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट ज़रूर करें। जो भी मदद, जो भी हेल्प, जो भी नॉलेज होगा उसके अकॉर्डिंग आपको रिप्लाई दिया जाएगा। और पीसीडीए की जो टोल फ्री नंबर है उस पर तो कॉल लगाने की कोशिश करेंगे, तो यदि लगातार दिन में पूरे दिन लगे रहे तो कहीं लग गया तो लगे, नहीं तो कॉल लगना बहुत मुश्किल है। तो सभी Veterans को जय हिंद। और इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर चर्चा करेंगे एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
इस वीडियो में इतना ही साथियों, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। कृपया वीडियो को लाइक व शेयर करें व चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके Bell Icon प्रेस करना ना भूलें। Sainik Samachar चैनल के साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।